असीम रियाज ने बिग बॉस 13 विनर रहे दिवंगत टीवी एक्टर सिधार्थ शुकला को लेकर बड़ा खुलासा किया है एक इंटर्व्यू में असीम रियाज को सिधार्थ शुकला को लेकर सवाल पूछा गया असीम ने सिधार्थ शुकला के बारे में बात करते हुआ बताया कि जिस रात सिधार्थ शुकला का निधन हुआ था उससे पहले वो मेरे सपने में आये थे इसके बाद मुझे ये आभास हो गया था कि कुछ गलत होने वाला है इस बात को मैं कसम खाकर कहता हूँ इसके बाद मेरे कजिन रुहान का मेरे पास फोन आया और उसने मुझे न्यूज आन करने को कहा लेकिन सच उसने भी मुझे नहीं बताया लेकिन बाद में सिड की अचानक से मौत की खबर सुनकर मैं सुनन हो गया। बिग बॉस सीजन 13 तरह से असीम रियाज और सिधार्थ शुकला के बीच हुए उतार चधाव के लिए काफी जाना जाता है। दोनों कंटेस्टेंस के बीच उस सीजन जबरदस्त घमासान देखने को मिला था। आलम ये रहा कि फिनाले में भी असीम और सिधार्थ पहुँच